ये ड्रेस या Bag बनाने के बाद छोटे Fabric के पीस होते हैं, उसकी आज हम एक स्मॉल पर्स बनाएंगे पैटर्न बना के। इसका मेजरमेंट है दो इंच बाय चौदह इंच के। ये पांच पीसेस हमने लिए हैं। ऐसे आप छोटी बड़ी स्ट्रिप ले सकते हैं। ये पांच स्ट्रिप हमने लिए हैं और ये सीधी साइड है Fabric की। ये ऐसे एक के ऊपर एक ऐसे रखेंगे और सिलाई करेंगे। ये जॉइंट होने के बाद खोलते हैं, इसके ऊपर ये दूसरी स्ट्रिप रखेंगे, ऐसे यहाँ सिलाई करेंगे, ऐसे बाकी की स्ट्रिप हम जोड़ देंगे। ऐसे ये पांच पट्टियाँ जोड़ने के बाद ये ऐसे पीस बनेगा। इसके ऊपर हमने प्रेस किया है। इसके ऊपर हम दो दो इंच मार्क करेंगे। ऐसे यहाँ से दो दो इंच का मार्क करते हैं। ये चौदह इंच है, लेकिन आगे ये साइड हम एक्स्ट्रा कट करते हैं। छः पट्टियाँ हम कटिंग करेंगे। देखिए ऐसे हमने मार्क किया है, मार्किंग के ऊपर कटिंग करते हैं। ऐसे ये छः पट्टियाँ हमने कटिंग की, इतना Fabric एक्स्ट्रा हुआ है, इसको हम अलग रखते हैं। अब हम ये जोड़ देंगे। देखिए यहाँ से ऊपर की एक पट्टी छोड़कर हम नीचे यहाँ जोड़ेंगे। ये दोनों सिलाई हमें एक साथ हम रखेंगे ऐसे। यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। कैसे हमने एक स्ट्रिप जॉइन की, दूसरी जोड़ने के लिए यहाँ ऊपर से एक पट्टी छोड़कर दूसरी जोड़ेंगे। यहाँ ये सिलाई और ये सिलाई एक के ऊपर एक रखते हैं और यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। ऐसे हम ये बाकी के पट्टियाँ इसी तरह से जोड़ देंगे।
देखिए ऐसे ये पीस हमारा तैयार हो गया। ये होने के बाद यहाँ से यहाँ से स्ट्रेट लाइन हम ड्रॉ करेंगे। देखिए ऐसे ये कॉर्नर और ऊपर का कॉर्नर पर ये स्ट्रिप पट्टी रखी है, यहाँ हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं ऐसे। इसके ऊपर हम कटिंग करेंगे। ऐसे कटिंग किया। देखिए ये कटिंग होने के बाद ऐसा ही ये पीस यहाँ रखते हैं ऐसे। ये ऊपर का छोड़ दिया, नीचे दोनों सिलाई ऐसे जॉइन किए और यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ सिलाई होने के बाद इसके ऊपर प्रेस करते हैं, ऐसे ये पीस बनेगा। ऐसा आप बड़ा पीस भी बना सकते हैं। इसके बाद ये साइड से कटिंग करते हैं, यहाँ से और यहाँ से। देखिए ये दोनों साइड कटिंग करने के बाद ये एक पीस बना है। इसके हम दो पीसेस कटिंग करेंगे। ये हमने छोटी पट्टी लेके ये इतना छोटा पीस बनाया। आप चाहे तो बड़े स्ट्रिप भी आपके पास है तो लेकर ऐसे पर्स बना सकते हैं। इसके हम दो पीसेस कटिंग करेंगे। और ये रबर शीट ली है। रबर शीट के छोटे-छोटे पीस होते हैं, ये आप इसके पीछे जोड़ सकते हैं। आपके पास कैनवास हो तो भी कैनवास प्रेस करके जोड़ सकते हैं। चारों साइड से हम सिलाई करेंगे। ऐसे ये दो पीस हमने बनाए हैं। यहाँ हमने रबर शीट अटैच की, लेकिन अगर आपको रबर शीट नहीं मिलेगी तो आपको टेलरिंग का जहाँ मटेरियल मिलता है वहाँ पर आपको कैनवास मिल जाएगा। वो कैनवास लगाकर भी ऐसे पीस आप बना सकते हैं। सेम साइज़ का हमने एक अस्तर का पीस लिया। अस्तर के लिए हमने कॉटन का फैब्रिक लिया है और इसका मेजरमेंट बता देती हूँ। ये साढ़े चार इंच बाय छः इंच का है। छः इंच इसकी विड्थ है और छः इंच की हमने जिपर ली। जिप की सीधी साइड, फैब्रिक की सीधी साइड के ऊपर, इसके पीछे ये अस्तर की सीधी साइड सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ सिलाई होने के बाद अस्तर बैक साइड में यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे ही ये दूसरा पीस यहाँ अस्तर के ऊपर जिप की बैक साइड रखी, इसके ऊपर ये fabric दोनों डिज़ाइन हमें देखना है। ऐसे यहाँ जोड़ने के बाद अस्तर और fabric एक साथ में रखेंगे और इसके ऊपर टॉप स्टिच करेंगे। टॉप स्टिच होने के बाद यहाँ से रनर डालते हैं। रनर डालने के बाद ये fabric एक साइड में, अस्तर एक साइड में, ये जीपर अस्तर की साइड में रहेगी ऐसे। यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक। देखिए यहाँ से यहाँ तक हमने सिलाई की, ये साइड ओपन है। ये कॉर्नर्स हम कटिंग करते हैं यहाँ और यहाँ, और यहाँ से Bag सीधी साइड करेंगे। ये जिपर ओपन कर, करके ये Bag सीधी साइड करेंगे। सीधी साइड करने के बाद ये कॉर्नर्स हम अच्छे से बाहर निकालते हैं ताकि ये Bag का शेप बहुत सुंदर दिखेगा। और ये साइड अंदर की साइड में ऐसे फोल्ड करेंगे, देखिए ऐसे, और यहाँ से भी फोल्ड करते हैं और इसके ऊपर हम टॉप स्टिच करेंगे। यहाँ इस साइड हमने लॉक की, इसके बाद ये अस्तर अंदर की साइड में करते हैं और ये सुंदर सी पर्स हमारी तैयार हो गई। ये छोटी साइज़ की पर्स हमने बनाई है। ऐसे ही fabric के छोटे-छोटे पीसेस लेके आप बड़ी साइज़ की पर्स भी बना सकते हैं।